Hello friends, all new Brezza. आप लोगों ने बहुत सारी वीडियोस देख ली होंगी, लेकिन आज की वीडियो बिल्कुल डिफरेंट होगी क्योंकि आज मैं बात करूंगा उस चीज़ के ऊपर जिस चीज़ के ऊपर कंपनी कभी बात नहीं करना चाहती, कंपनी जल्दी आपको बताना नहीं चाहती और आजकल तो हम लोग भी जानना नहीं चाहते। वो मेन हिस्सा होता है हमारा इंजन कंपार्टमेंट। इंजन के ऊपर कंपनी ने क्या ऐसा काम किया है जिससे कि हमें फ़ायदा देगी, या कुछ ऐसे काम तो नहीं किए जो कि उनके लिए फ़ायदेमंद हो। कस्टमर के लिए जो फ़ायदेमंद होता है फ्यूल एफिशिएंसी, फ्यूल कितना खाती है, दूसरा मेंटेनेंस फ्रेंडली कितनी है। कई बार ऐसा होता है कि गाड़ी तो बना दी उन्होंने लेकिन वो मेंटेन नहीं कर सकता कोई। आप देखेंगे गाड़ी लेके जाओ और कोई भी मैकेनिक उसको जल्दी हाथ नहीं लगाता। तो स्पेशली मारुति की तो खासियत होती है कि इनकी गाड़ियाँ मेंटेनेंस फ्रेंडली होती है, लेकिन इस इंजन के इन्होंने अंदर इन्होंने क्या बदलाव किए वो सारी चीज़ें इस वीडियो में होंगी। ओवरऑल थोड़े बहुत फीचर्स भी आपको दिखा देता हूँ। एलॉय व्हील आते हैं जेड एक्स आई प्लस में, एल एक्स आई में सिंपल व्हील आते हैं। और दूसरी चीज़ ये टच स्क्रीन, ये भी आपको टॉप मॉडल में मिलेगी, लोअर वेरिएंट में नहीं मिलेगी। हेड अप डिस्प्ले आता है, ये थोड़ी सी फ़ायदे की चीज़ मिली मुझे कि इसमें हम लोग देख सकते हैं। और दूसरी चीज़ आपको मिलेगी एसी के अंदर ऑटोमेटिक क्लाइमेट कंट्रोल, ये भी सिर्फ टॉप मॉडल में है, लोअर वेरिएंट में नहीं है। एसी वेंट्स लगभग सबके एक जैसे ही हैं। इंटीरियर डैशबोर्ड का ये डिज़ाइन ये नया कर दिया इन्होंने, थोड़ा सा अच्छा लग रहा है। और सनरूफ की बात करेंगे तो सनरूफ ये सिर्फ टॉप मॉडल में है, बेस वेरिएंट में आपको सनरूफ देखने के लिए नहीं मिलेगा। और साथ में adjustable hand rest, hand rest इसके अंदर मिलेगा आपको टॉप मॉडल में, बेस मॉडल में ये भी नहीं मिलेगा। सीट के ऊपर हेड रेस्ट ये भी आपको टॉप मॉडल में ही मिल रहा है, बेस मॉडल में नहीं मिलेगा। बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं फिलहाल जो उसके अंदर नहीं है, लेकिन हाँ इंजन एक जैसा है। ओवरऑल जो गाड़ी का लुक देखा अभी आपने, इसमें लगभग दस हज़ार रुपये की एक्सेसरीज और लगी हुई हैं, जैसे कि फ्रंट ग्रिल, डोर वाइजर, बहुत सारी चीज़ें। फ्रंट ग्रिल ये है जो क्रोम हिस्सा आपको दिख रहा है, अगर ये लगा हुआ है तो ऐसा दिख रहा है और नहीं लगा हुआ होगा तो ये कुछ इस तरह से लुक दिखेगा। तो ये सारी चीज़ें थी बात एक्सेसरीज़ की। बूट स्पेस भी आपको दिखा देता हूँ। बूट स्पेस ने बहुत ज़्यादा मुझे इंप्रेस नहीं किया, बूट स्पेस मुझे इतना नहीं लगा कि बहुत ज़्यादा है, थोड़ा सा है, बहुत कम है, तीन सौ छियासठ लीटर का बूट स्पेस है। और वैसे भी ये कर्वी एरिया थोड़ा सा अजीब है, ठीक है, लेकिन काम चला सकते हैं क्योंकि सिटी के लिए इसको बोल रहे हैं कि यूज़ में आएगी। मेन फोकस होता है हमारा इंजन बे। इंजन बे के अंदर क्या चेंज है वो सारी चीज़ें आपको बताना ज़रूरी है। तो वही 1500 सीसी का इंजन के सीरीज़ इसके अंदर है, वही के सीरीज़ वाला पुराना इंजन, लेकिन कंपनी इसको के सी सीरीज़ नाम से बोल रही है। अब के सी सीरीज़ क्यों बोल रही है? क्योंकि बहुत सारे बदलाव किए हैं इसके अंदर कंपनी ने। क्यों? क्योंकि इसकी पावर बढ़ाने के लिए और इसका माइलेज बढ़ाने के लिए, पावर और माइलेज दोनों साथ साथ बढ़ें इसके लिए कंपनी ने काम तो किए हैं इसके अंदर, साफ दिखता है। सबसे पहली चीज़ तो इंजन का जो सेटअप होता है वो मेन होता है। इंजन सेटअप मेंटेनेंस फ्रेंडली होना चाहिए, डिज़ाइन अच्छा होना चाहिए। डिज़ाइन अच्छा है, हर चीज़ को हर जगह को यूटिलाइज़ किया गया है, सेटअप बिल्कुल अच्छे से किया गया है। लेकिन इंजन कंपार्टमेंट की फिनिशिंग के ऊपर अब कंपनी ने ध्यान देना बंद कर दिया है। ये सारी चीज़ें देख रहे हैं, मतलब फील नहीं आ रहा वो गाड़ी वाला। अब ये इसलिए बंद कर दिया क्योंकि लोग आजकल वो देखते नहीं, किसी को पता भी नहीं क्या है। ये देखिए कैप की क्वालिटी, पहले जो कैप आती थी वो बिल्कुल हार्ड कैप होती थी और अब भी लो क्वालिटी। ई वेब सिस्टम वही पुराना वाला है, बैटरी सेम साइज़, लेकिन हाँ इसके अंदर एक ई जी आर एक्स्ट्रा है। पहले ई जी आर आपको मिलता था डीजल गाड़ी के अंदर, लेकिन ई जी आर अब इस पेट्रोल गाड़ी में भी आपको मिलेगा। इसका काम होगा नॉक्स को कम करना, पॉल्यूशन कम करने के लिए। फिलहाल अभी कंपनी कह रही है हमने इसको ड्यूल जेट वीवीटी इंजन कर दिया है, ड्यूल वीवीटी। वीवीटी इंजन इसका पहले भी आता था, अब ये वीवीटी क्या होता है? वीवीटी एक्चुअल में टाइमिंग की सेटिंग होती है, जो इस टाइमिंग को एडवांस और रिटायर करती है गाड़ी अपने आप। जब आपको पावर चाहिए तब एडवांस करेगी, जब माइलेज चाहिए तो रिटायर करेगी, तो वो ऑटोमेटिक होता है, इसको बोलते हैं वीवीटी। तो वीवीटी पहले सिंगल आता था, अब ड्यूल वीवीटी आ गया है। ड्यूल वीवीटी का मतलब जो इसकी केम है इनटेक और एग्जॉस्ट। पहले सिर्फ इनटेक में वीवीटी होता था, अभी एग्जॉस्ट में भी वीवीटी इन्होंने लगा दिया है। तो अब क्या है, पावर बढ़ेगी गाड़ी की, माइलेज भी इससे बढ़ेगा ही बढ़ेगा। VVT means variable valve timing, ये पहले भी आता था लेकिन अभी कंपनी ने ड्यूल कर दिया, करेक्ट। और एक चीज़ इसके अंदर ड्यूल जेट। अब ये ड्यूल जेट क्या है? ड्यूल जेट कंपनी कह रही है उस चीज़ को क्योंकि अब हर सिलेंडर के अंदर दो इंजेक्टर मिलेंगे आपको। पहले मिलता था एक इंजेक्टर, जिससे आपको जब चाहें पावर उससे अच्छी मिल पाएगी। इलेक्ट्रॉनिक Throttle body ठीक है, अच्छी बात है दे रखी है इन्होंने। और दूसरी चीज़, बाकी सेटअप लगभग वैसा ही है, कोई बहुत ज़्यादा टिपिकल नहीं बनाया हुआ है, बहुत ज़्यादा छेड़छाड़ नहीं की है। डिज़ाइन के लिए ये लोग जाने जाते हैं, तो डिज़ाइन रिफाइन ये तो है। हाँ, क्वालिटी में थोड़ा बहुत कॉम्प्रोमाइज़ करते हैं, पार्ट्स की क्वालिटी, लेकिन फिर उसके साथ साथ उन चीज़ों के प्राइस भी बहुत कम होते हैं। और गाड़ियों से अगर कंपेयर करेंगे दूसरी कंपनियों से, लगभग दस गुने का फ़र्क देखा है मैंने बहुत सारे सिमिलर पार्ट्स के अंदर। अब इन पार्ट्स की कॉस्टिंग, इंजन का डिज़ाइन, ये सारी चीज़ें डिपेंड करती हैं आपके मेंटेनेंस के ऊपर कि मेंटेनेंस गाड़ी का कितना होगा। और जिस गाड़ी का मेंटेनेंस जितना ज़्यादा होता है, आप देखेंगे उस गाड़ी की रीसेल वैल्यू उतनी कम होती है। मेंटेनेंस जितना आसान होगा, मेंटेनेंस फ्रेंडली इंजन होगा, उस गाड़ी की रीसेल वैल्यू बहुत ज़्यादा होगी। और इस गाड़ी में दिया है इन्होंने स्मार्ट हाइब्रिड। अब ये स्मार्ट हाइब्रिड क्या है, आसान शब्दों में समझा देता हूँ। अल्टरनेटर जो करंट बनाता है बैटरी को चार्ज करने के लिए, अब वो चार्ज करने के लिए साथ में एक एक्स्ट्रा बैटरी को और चार्ज करता है। वो एक्स्ट्रा बैटरी लगी है आपके को पैसेंजर सीट के नीचे, उस बैटरी को चार्ज करता है। और जब गाड़ी हाईवे पे चल रही होती है तो वो अल्टरनेटर दूसरा भी काम करने लगती है, एक मोटर की तरह भी काम करने लगता है। और मोटर की तरह काम करके वो इंजन को सपोर्ट करता है गाड़ी को चलाने में, जिससे कि फ्यूल एफिशिएंसी गाड़ी की बढ़ जाती है। ओवरऑल अगर मैं बात करूं तो कंपनी ने काम किया है इंजन के ऊपर, ये बात तो बिल्कुल फैक्ट है। इंजन के ऊपर काम किया और अच्छे तरीके से काम किया, साथ में उसको बताया भी। काम किया है तो बताएंगे, अब जिसने काम किया ही नहीं वो बताएंगे क्यों। लेकिन फिलहाल मुझे अच्छा लगा कि मारुति ने इन सारी चीज़ों के ऊपर काम किया जो एक आम इंसान के पॉकेट के ऊपर ध्यान रखती हैं। आम इंसान गाड़ी लेने से ज़्यादा उसको मेंटेन करने के ऊपर ध्यान रखता है कि साहब मैं मेंटेन कैसे कर पाऊँगा। तो मेंटेनेंस फ्रेंडली ये गाड़ी रहेगी डेफिनेटली, ऐसा मुझे लगता है। और दूसरी चीज़, गाड़ी की रीसेल वैल्यू भी अच्छी होगी और ये गाड़ी मार्केट में टिकेगी, मुझे ऐसा लगता है। फिलहाल आपका क्या ओपिनियन है कमेंट बॉक्स में ज़रूर बता दीजिएगा। और ये वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर दीजिएगा। मन में अभी भी कुछ सवाल रह गया हो तो नीचे कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं, या फिर अगर चाहें तो instagram पे मुझे फॉलो कर सकते हैं। मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो में ऐसे ही किसी इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ। Thanks for watching.